गाइस मेरे पास है वीवो की तरफ से brand new smartphone Vivo Y75 4G smartphone, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। आज इस वीडियो में इसका कुछ हिडन फीचर्स या टिप्स एंड ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। जैसे जो स्मार्टफोन आता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ, और वाटर ड्रॉप नॉच के आसपास में एक लाइट इफेक्ट्स दिखाई दे रहा है जो हर टाइम ऑन रहता है और काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इस लाइट को मैंने कैसे ऑन किया, यहाँ पर आप देख सकते हो मैं जितनी बार स्मार्टफोन को लॉक कर रहा हूँ हर बार लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज हो रहा है। तो इस फीचर्स को कैसे ऑन करना है, जब आपके स्मार्टफोन में इनकमिंग कॉल या इनकमिंग एसएमएस आएगा तो ऐसे लाइट इफेक्ट्स दिखाई देगा। तो ये सब कुछ फीचर्स के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो आप एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो, मैं हूं संजय, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। Vivo Y75 ये जो स्मार्टफोन आता है एमोलेड डिस्प्ले के साथ, स्मार्टफोन के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स देखने को मिल जाएगा। तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके आना होगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर की तरफ और यहाँ पर दिखाई देगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। यहाँ पर अंदर में आकर स्क्रीन ऑफ स्टाइल दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर तरह तरह का स्टाइल है, तो आपके मर्जी से आप कोई भी एक स्टाइल को चूज करके अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद जब आप स्मार्टफोन को लॉक करोगे यहाँ पर लॉक स्क्रीन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है वो शो होगा और यहाँ पर आप देख सकते हो स्मार्टफोन में स्प्लिट स्क्रीन का फीचर्स रहने वाला है, क्योंकि आप सेम स्क्रीन में दो एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन कर लीजिए और ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ इसका स्प्लिट स्क्रीन का शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर टैप करना होगा। तो टैप करने के बाद आप नीचे की तरफ आप कोई भी एक एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। ऊपर की तरफ एक एप्लीकेशन है, तो नीचे की तरफ मैंने एक एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। इसका अगर आप पोजीशन को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर टैप करिए, इसका पोजीशन भी चेंज हो जाएगा। इसको अगर आप डिसेबल करना चाहते हो यहाँ पर क्रॉस बटन पर क्लिक करिए, ये डिसेबल हो जाएगा। जब आप नया स्मार्टफोन परचेस करोगे यहाँ पर बैटरी परसेंटेज शो नहीं होता है, तो बैटरी परसेंटेज को शो करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको आना होगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस की तरफ और यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा स्टेटस बार की तरफ। यहाँ पर देखा देगा बैटरी परसेंटेज, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो बैटरी परसेंटेज शो हो रहा है। अगर आप स्मार्टफोन की पावर बटन को ज़्यादा यूज नहीं करना चाहते हो तो स्मार्टफोन के अंदर एक शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन के ऊपर डबल टैप करिए, स्मार्टफोन लॉक हो जाएगा और लॉक स्क्रीन के ऊपर डबल टैप करिए, स्मार्टफोन का जो लाइट है वो वेक अप हो जाएगा। ये दोनों फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आना होगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी की तरफ और यहाँ पर दिखाई देगा स्मार्ट मोशन। यहाँ पर आप देख सकते हो स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख लीजिए डबल टैप टू लाइट और double tap to turn off, तो ये दोनों फीचर्स को आप ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं जितनी बार स्मार्टफोन को लॉक कर रहा हूँ हर बार लॉक स्क्रीन का जो वॉलपेपर है वो चेंज हो रहा है। दोस्तों इस फीचर्स को कैसे ऑन करना है, तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके यहाँ पर आना होगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर की तरफ और यहाँ पर देखा देगा लॉक स्क्रीन सेटिंग्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लॉक स्क्रीन वॉलपेपर दिखाई देगा, तो इसको आप टर्न ऑन कर लीजिए। स्मार्टफोन के अंदर एम्बिएंट लाइट इफेक्ट्स मिलता है, तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आना होगा डायनामिक इफेक्ट्स की तरफ और यहाँ पर देखा देगा एम्बिएंट लाइट इफेक्ट्स। तो यहाँ पर इसको आप ऑन कर लीजिए और यहाँ पर आप कस्टम टाइम को भी सिलेक्ट कर सकते हो, इनकमिंग कॉल्स के लिए आप ले सकते हो, नोटिफिकेशन के लिए ले सकते हो। लाइट का स्टाइल अगर आप चेंज करना चाहते हो, यहाँ पर तरह तरह का लाइट का स्टाइल देखने को मिल जाएगा। तो आपके मर्जी से आप कोई भी एक लाइट का जो स्टाइल है उसको आप चूज करके यूज कर सकते हो। Vivo Y75 4G ये जो स्मार्टफोन आता है एट जी बी रैम के साथ, यहाँ पर आप up to four G B RAM को बढ़ा सकते हो। तो रैम को बढ़ाने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके यहाँ पर आना होगा रैम एंड स्टोरेज स्पेस की तरफ और यहाँ पर ऊपर की तरफ दिखाई देगा रैम, तो यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सटेंड रैम दिखाई देगा, तो इसको आप ऑन कर लीजिए क्योंकि आपका जो टोटल रैम हो जाएगा वह ट्वेल्व जी बी रैम हो जाएगा। स्मार्टफोन के अंदर डिफॉल्ट बहुत सारा प्री इंस्टॉल ऐप आता है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब एक एक करके आप अनइंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन दो एप्लीकेशन रहने वाला है जिसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर पाओगे, जो रहने वाला है hot apps and hot games दिखाई देगा। तो इसको अगर आप चाहते हो तो आप डिसेबल कर सकते हो। इसके लिए आपको होम स्क्रीन में ऐसे पिंच करना होगा और यहाँ पर आपको आना होगा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर दिखाई देगा hot apps and hot games, तो इसको आप डिसेबल कर दीजिए। तो डिसेबल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हॉट ऐप्स और हॉट जो गेम्स था वो यहाँ पर रिमूव हो चुका है, क्योंकि गायब हो चुका है। स्मार्टफोन के अंदर डिफॉल्ट इंटरनेट स्पीड मीटर मिलता है, तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके आना होगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस की तरफ और यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करके आना होगा स्टेटस बार की तरफ और यहाँ पर दिखाई देगा display real time network speed, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। जब आप इंटरनेट के साथ कनेक्ट हो गए, यहाँ पर स्टेटस बार में दिखाई देगा कितना स्पीड दे रहा है। स्मार्टफोन में बहुत सारा एनिमेशन मिलता है, जैसे यहाँ पर फिंगरप्रिंट में जो एनिमेशन शो हो रहा है इसको आप चेंज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आना होगा डायनामिक इफेक्ट्स की तरफ और यहाँ पर आप देख सकते हो फिंगरप्रिंट आइकॉन एनिमेशन है, तो यहाँ पर तरह तरह का आइकॉन का एनिमेशन है, आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको आप चेंज कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पर unlock and enter home screen animation तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसको भी आप यहाँ पर आकर चेंज कर सकते हो। उसी के साथ अनलॉक होने के बाद फिंगरप्रिंट में जो एनिमेशन शो होता है उसको भी आप यहाँ पर आकर चेंज कर सकते हो। यहाँ पर तरह तरह का एनिमेशन है, तो इसको आप यहाँ पर ऑन कर लीजिए और यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जब मैं अनलॉक करने वाला हूँ तो यहाँ पर एक एनिमेशन शो होता है। तो ऐसे बहुत सारा यहाँ पर आपको शॉर्टकट या एनिमेशन देखने को मिल जाएगा, जैसे चार्जिंग का एनिमेशन भी देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ यूएसबी एंटर एनिमेशन भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर स्क्रीन ऑफ ऑन एनिमेशन भी देखने को मिल जाएगा। जब आपका स्मार्टफोन में इनकमिंग कॉल आएगा, आप चाहते हो रिंगटोन के साथ साथ आपका फोन जो है वाइब्रेट करे, दोस्तों इस ऑप्शन को भी आप ऑन कर सकते हो। तो इसके लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आपको जाना होगा साउंड की तरफ और यहाँ पर देखा देगा वाइब्रेट फॉर कॉल्स, इसको आप ऑलवेज वाइब्रेट कर दीजिए। तो वाइब्रेट करने के बाद जब आपका फोन में इनकमिंग कॉल आएगा तो रिंगटोन के साथ साथ आपका फोन जो है वाइब्रेट करने लगेगा। स्मार्टफोन में बहुत सारा शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। अगर आपका फोन ऑफ रहता है, आप तुरंत फ्लैश लाइट को ओपन करना चाहते हो तो स्मार्टफोन को सेक करिए, आपका जो फ्लैश लाइट जो है वो तुरंत ओपन हो जाएगा। दोस्तों इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा यहाँ पर सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आना होगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी की तरफ और यहाँ पर देखा देगा स्मार्ट मोशन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो shake to turn on the flash light, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। अगर आपका फोन स्क्रीन ऑफ रहता है, आप तुरंत कैमरा एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हो, आप ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप डाउन करिए, कैमरा एप्लीकेशन जो है वो तुरंत खुलकर आ जाएगा और आप बहुत ही आसानी से फोटो को क्लिक कर सकते हो। दोस्तों इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आना होगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी की तरफ, स्मार्ट मोशन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको दिखाई देगा स्मार्ट वेक, तो यहाँ पर आप देख सकते हो swipe down to take a photo, तो इसको आप ऑन कर लीजिए।
ऐसे बहुत सारा फीचर्स यहाँ पर रहने वाला है, जैसे स्वाइप अप टू अनलॉक देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर draw M to music play दिखाई देगा। तो यहाँ पर तरह तरह का फीचर्स है, तो आपके मर्जी से आप यहाँ पर कस्टमाइज करके यूज कर सकते हो। तो चलिए इसके बाद मैं बताता हूँ यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच के आसपास में जो लाइट इफेक्ट्स दिखाई दे रहा है, तो इस लाइट को मैंने कैसे ऑन किया। तो इसको ऑन करने के लिए आपको एक छोटी सी काम करना होगा। मेरा डिस्क्रिप्शन को आप चेक करिए, एक ऐप का डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, जिस ऐप का नाम रहने वाला है RingRing App. तो इस ऐप को आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना होगा। बहुत ही छोटी एमबी का ऐप है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको दो परमिशन देना होगा। उसके बाद आप सीधा आ जाओगे इसका होम सेटिंग्स की तरफ। होम सेटिंग्स की तरफ आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको आप ऑन कर लीजिए। तो ऑन करने के बाद यहाँ पर राइट साइड की तरफ एक सर्कल दिखाई देगा, तो इसको इस कंट्रोलर के जरिए यहाँ पर अप डाउन करके यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच के आसपास में लेकर आना होगा। और ऊपर की तरफ जो बार है इसको आप अप एंड डाउन करोगे तो ये जो लाइट है वो बड़ा या छोटा होने वाला है। तो आप अच्छी तरीके से इसका पोजीशन को मैनेज कर लेना। तो यहाँ पर नीचे की तरफ दिखाई देगा कलर, यहाँ पर जो है मेन फंडा। अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर तरह तरह का परसेंटेज दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो ऐप है वो बैटरी परसेंटेज का कलर शो करता है। तो कलर को कैसे सिलेक्ट करना है, आप किसी भी परसेंटेज के ऊपर क्लिक करिए, आर एंड जी को अप एंड डाउन करिए, आपका मनपसंद कलर आ जाएगा। उसके बाद एक हैच के बाद एक कोड दिखाई देगा, इस कोड को आपको क्या करना होगा, कॉपी करना होगा। यहाँ पर ओके पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर नीचे की तरफ दिखाई देगा आउटर रिंग कलर। तो यहाँ पर अगर हैच के बाद आपको यहाँ पर पेस्ट करना होगा, पेस्ट करने के बाद ओके पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर एक सिंगल कलर का लाइट इफेक्ट्स दिखाई देगा जो हार्ड टाइम ऑन रहता है। किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए, यहाँ पर हार्ड टाइम ऑन रहता है और काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इस एप्लीकेशन को अगर आप यूज करना चाहते हो, मेरा डिस्क्रिप्शन को आप चेक करिए, इसका डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। बहुत ही छोटी एमबी का ऐप है। ViVO Y75 ये जो स्मार्टफोन आता है बहुत बड़ा सा स्क्रीन के साथ, तो इसलिए स्मार्टफोन के अंदर वन हैंड मोड का फीचर्स देखने को मिल जाएगा। तो स्मार्टफोन में वन हैंड मोड को आप ऑन कर सकते हो बहुत ही आसानी से, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसको अगर आप डिसेबल करना चाहते हो, क्रॉस बटन पर क्लिक करिए, डिसेबल हो जाएगा। तो आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आना होगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी की तरफ, थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे की तरफ आना होगा और यहाँ पर देखा देगा वन हैंड, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। और वन हैंड मोड को कैसे ऑन करना है यहाँ पर आप ट्यूटोरियल देख सकते हो। तो आपको ऐसे आपको स्वाइप करना होगा, वन हैंड मोड जो है वो खुलकर आ जाएगा। ViVO Y75 ये जो स्मार्टफोन है OTG को सपोर्ट करता है। तो OTG को कनेक्ट करने से पहले आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आना होगा ब्लूटूथ एंड डिवाइस की तरफ और यहाँ पर देखा देगा OTG, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। इसके बाद जब आप OTG को कनेक्ट करोगे, OTG जो है बहुत ही आसानी से सपोर्ट ले लेगा। स्मार्टफोन में स्क्रीनशॉट लेने का बहुत सारा फीचर्स है, जैसे आप यहाँ पर वॉल्यूम का डाउन बटन और पावर बटन को प्रेस करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसी के साथ आप थ्री फिंगर के जरिए यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्मार्टफोन के अंदर एक डेडिकेटेड फीचर्स रहने वाला है स्क्रीनशॉट के रिलेटेड, जो है एस कैप्चर। तो यहाँ पर टैप करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग, लॉन्ग स्क्रीनशॉट और यहाँ पर रेक्टेंगल स्क्रीनशॉट दिखाई देगा। तो रेक्टेंगल स्क्रीनशॉट क्या है, अगर आप चाहते हो स्पेसिफाइड एरिया का स्क्रीनशॉट लेने के लिए तो आप यहाँ पर आकर बहुत ही आसानी से स्पेसिफाइड एरिया का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो इसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना होगा। उसी के साथ अगर आप चाहते हो ड्रॉ करके स्क्रीनशॉट लेने के लिए तो स्मार्टफोन के अंदर ये फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको टैप करना होगा और यहाँ पर फानी स्क्रीनशॉट दिखाई देगा और यहाँ पर दिखाई देगा लेसो स्क्रीनशॉट।
तो यहाँ पर आप बहुत ही आसानी से ड्रॉ करके स्क्रीनशॉट को आप यहाँ पर ले सकते हो। अगर आपका आंख कमजोर है तो स्मार्टफोन के अंदर एक फीचर्स रहने वाला है जिसको ऑन करने के बाद यहाँ पर एनिमेशन या जो टाइटल वगैरह जो है वो थोड़ा बड़ा बड़ा हो जाएगा। तो इसके लिए आपको जाना होगा सीधा सेटिंग्स की तरफ, आपको आना होगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी की तरफ और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके आना होगा एसेसिबिलिटी की तरफ और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मैग्निफिकेशन, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। तो ऑन करने के बाद यहाँ पर एक शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा, जब यहाँ पर आप टैप करोगे, जहाँ पर आप टैप करोगे आपका उंगली जाएगा, यहाँ पर जो है स्क्रीन बड़ा हो गया है यानी कि जूम हो गया, आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जूम इन या जूम आउट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर अगर आप टैप करोगे तो ये ऑफ हो जाएगा। स्मार्टफोन के अंदर डिफॉल्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर्स मिलता है, जो यहाँ पर ऊपर की तरफ इसका शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर टैप एंड होल्ड करके रखता हूँ तो सीधा आ जाऊंगा इसका सेटिंग्स की तरफ। डिस्प्ले के ऊपर जहाँ पर टच करोगे उसका अगर आप सेंसिटिविटी लेना चाहते हो तो आप इसको ऑन कर दीजिए। तो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड का साउंड अगर आप कैसे लेना चाहते हो यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसी के साथ पिक्चर का क्वालिटी कैसे लेना चाहते हो यहाँ पर हाई मीडियम लो दिखाई देगा, तो आपके मर्जी से आप कोई भी एक को चूज कर सकते हो। तो यहाँ पर जब आप टैप करोगे, यहाँ पर स्टार्ट पर जब आप टैप करोगे तो यहाँ पर जो स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर स्टार्ट हो गया स्क्रीन रिकॉर्डिंग। तो ये तो था कुछ फीचर्स जो Vivo Y75 4G smartphone के अंदर देखने को मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया।